जुही वर्मा और आप देख रहे हैं NewsLiveMP.com एक और बड़ी खबर मध्यप्रदेश की सियासत से जुड़ी हुई और शायद इतनी बड़ी खबर जो ना पहले कभी कमलनात ने ना दिग्विजे सिंग ने ना कॉंग्रेस की किसी और मेता ने सोची होगी एक बार फिर सिंधिया का राजगराना अपना इतिहास दोरा रहा है जिस तरह किसे विद्रो करके अपनी पार्टी को छोड़ कर राजमाता सिंधिया ने बीजेपी जोईन की थी अपनी एक अलग पार्टी बनाई थी उसके बाद उसी तरह सिंधिया ने भी ऐसा ही कुछ फैसला कर लिया है सूत्रों के मुताबिक खबरे हैं कि जोतिरादिति सिंधिया ने अपना स्तीफा दे दिया है वो कॉंग्रेस छोड़ कर आगे क्या करने वाले हैं फिलाल इसका कोई खुलासा नहीं हुआ है बहुत सारे सवाल इसके बाद उठेंगे कि क्या वो बीजेपी जोइन करने वाले हैं या अपनी दादी की तरह एक नई पार्टी का गठन वो कर सकते हैं और यहीं MP में रहे कर MP की सरकार को चैलेंज करते रह सकते हैं या फिर वो बीजेपी का हिस्सा बनते हैं वहां से कुछ उनका बातचीत होती है और उसके बाद वो बीजेपी की थूर राज्यसभा जाते हैं उनका आने वाला कदम क्या होगा ये नहीं कहा जा सकता लेकिन फिलहाल ये खबरें बहुत पुखता तरीके से सामने आ रही है कि सिंधिया ने कॉंग्रिस का दामन अब छोड़ दिया है जिसकी खबरें बहुत पहले से लोग कयास्क लगाते रहते थे कि सिंधिया नाराज चल रहे हैं प्रदेश अंध्यक्ष का पद उन्हें नहीं मिल पा रहा ये बात की नाराजगी है राजे सभा जाने के रास्ते में भी बहुत सारी अर्चने है सबसे बड़ा उनके बीच का रोड़ा बनके खड़े हुए है दिग्विजे सिंग और इन सारी नाराजगियों को दर किनार कर अब सिंधिया ने अपना फैसला ले लिया है ऐसा तैमाना जा रहा है